मैं हूं महक और आप देख रहे हैं सिटी टीवी 24 न्यूज। किसान को न्याय न मिलने पर खुद की फसल को पहुंचाने लगे नुकसान। पश्चिमी चंपारण के नौतन प्रखंड के पकड़िया पंचायत के महुआवा मदरसा गांव में आज कई किसानों ने अपने खेतों में हसुआ लेकर पहुंचे और अपने ही हाथों अपनी फसल को उपजाए थे, लेकिन आज वही किसान ने उतर आए अपने ही फसल को काटने के लिए। और वहां के किसानों ने बताया कि कई माह से किसान पर जो अत्याचार हो रहा है और न्यूज़ चैनल के माध्यम से सुनने को मिल रहा है, वो सबको देखते हुए छात्र नेता कामरान आलम, जो महुआवा मदरसा जिला चंपारण बिहार के रहने वाले हैं, उन्होंने कृषि बिल के विरोध वो अपने ही गांवों के युवा के संग हसुआ उठाए और अपने गेहूं काटना शुरू कर दिए, क्योंकि सही रेट नहीं मिलता है। सरकार किसानों को शोषण करा है। गांव के लोगों ने छात्र नेता कामरान आलम को गेहूं काटने से रोका और बोले कि हम सभी आपके साथ हैं। कामरान आलम ने लोगों को किसान बिल को बताया और समझाया, तब और लोगों में गुस्सा फूट गया और लोगों ने बताया कि हम लोगों की ये सब की जानकारी नहीं है, हम लोग क्या जानते हैं कि सरकार हमारे साथ क्या कर रही है, अब हम लोग जान गए हैं। अब लोग भी छात्र नेता कामरान आलम के साथ हैं। पश्चिमी चंपारण बेतिया से ब्यूरो चीफ पिंटू कुमार की रिपोर्ट।